थर्ड लेक्चर होगा है हम इसमें देखेंगे से अधरियोकोषी घुछा है कि दोगा में अधरगे गिएम जिरॉटिजर होगा हम इसमें देखेंगे। अचो करते सो फेल दोग करते हैं 말고 läuft छेंडो את करते थे Esto कि बगाऊ dessert जिस तरीके से ग्राफिकल मैथाड़ में starting point से end point को जोड़ देना होता था यह कहलाता था resultant r right then यह angle कहलाता था alpha जो के resultant का position देता था यह था आपका triangle law of vector addition right अब इसी को a यहां पर मैंने यह बना दिया same quantity इसी को shift जो है यहां करने की जगा मैं tell से tell कर देता हूं इस तरीके से जोड़ देता हूं यह होगा vector b यह angle है आ tell से tell जब ऐसी position आती है दो वेक्टर जब निकलते हैं तो यहां पर अपलाया होता है parallelogram law कैसे हम parallel जो है इसे जोड़ देते है अना parallel बनाते है दो lines किस्टे है parallel जहां intersect होता है उस point था कि दोनों के बीच में से एक vector निकलेगा उस point तक जाएगा वह कहलाता था resultant r और उसका angle ह बताता alpha जो के position यह direction बताता है तो यह दोनों कॉंट की दोनों तरीके से दोनों लोग से यह है parallelogram law ठीके दोनों तरीके से value same मिलती थी polygon law क्या था polygon law ऐसी चीज़ थी जब आपको दो वेक्टर से ज्यादा vectors given है उनमें addition करना है तो polygon law अप्लाय होगा था जैसे के यह हो गया vector a यह हो गया vector b vector c and vector d इतनी quantity आपको है चार quantity है मतलब polygon law अप्लाय होगा shifting करके देखते हैं इसमें कैसे shifting होगी यह होगा vector a then b कहा गया इस तरफ गया तो उसके आगे जुड़ जाएगा सेम वैसा ही करना एक के पीशे जोड़ देना है starting end point को मिला देंगे resultant मिल जाएगा जैसे के हमने देखा है इस में triangle law में then यह b बना लिया यह c हो जाएगा इसे ऊपर में है चले जाएगा c यह वाला c then d d ऐसे आ जाएगा कुछ यह ऐसे आ जाएगा vector d starting point यह है end point यह है दोनों को जोड़ दिया direction is starting to end रहेगा यह वाली quantity के लाएगे आपकी resultant यहां से यहां तक के quantity के लाती है resultant यह थोड़ा सा remind हो गया हमारा हमन जाएगे analytical method मैंने last previous lecture में आपको बताया था graphical method then analytical method इसमें हम सारे formulas derive करेंगे और formulas से problem solve करेंगे इसमें हमने last time देखा था एक होता था a vector दूसरा अगर होता था b vector then इसके बीच में से कहीं से ऐसे resultant निकलता था यह हम ऐसे मिला देते थे जहां पर भी line parallel बनाते थे जहां line coincide ह इस तरीके से यह हमें मिलता था resultant r then यहां पर अगर मैं थोड़ा सा consider कर लूँ इसको मैं थोड़ा extend कर लेता हूं और इसको ऐसे लेता हूं यह 90 degree का angle है then इसको naming देता हूं P Q R R नहीं M N यहीं मैंने इसको naming दे दिया P Q and M N then इतने triangle में देखिए इतने triangle में कौन से Q N M में द में देखना है नहीं तो यह बताइब कि वेक्टर है तो यह क्या ओगा यह होगा इसके parallel यह एक्टर है तो यह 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 वेक्टर होगा A यह यहिए यह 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 यहां पर और यह वाला vector भी यहाँ पर है तो उसी तरीके से यह भी क्या होगा एंगल ठीटा होगा जैसे वी वैक्टर का इंगल ठीटा था वैसे यहां पर भी एक वैक्टर का खेंगल सिर्फ शिफ्टीं हो रही है ठीखें दैन ये भी ठीटा होगा then हम देखते हैं इसमें कि ये वाली length क्या आएगी और ये length क्या आएगी देखते है बहले cos theta देखते है क्या आने वाला है cos theta मतलब adjacent upon hypo adjacent क्या है Qm है ये quantity adjacent है theta की and hypo क्या है vector b है उसी तरीके से पहलू आ जाती है Qm equals to b cos theta same अब निकाल का देखते है sin theta opposite upon hypo opposite is mn m upon hypo hypo is vector b तो यहां पर value आ जाती है mn की b sin theta ये दोनों भी value मिल गई आप तो Qm भी मिल गया and mn भी मिल गया then इतने values हमने find कर ली अब हम देखेंगे सिर्फ इतना triangle अभी हमने सिर्फ ये वाला triangle देखा था अभी हम देखेंगे ये वाला triangle is triangle को मैं अलग separate बना लेता हूँ ये triangle is triangle के अंदर में देखेंगे ये q point है ये m point है ये vector a है ये p है and ये क्या होगा vector r है ये क्या है vector r है then ये mn है then ये mq है और ये vector a है यहां तक के vector a है तो मुझे बताइए कि यहां से यहां तक के length क्या होगी कॉंसी length यहां से यहां तक की length क्या होगी यह length होगी आपकी vector a plus qm right qm qm क्या होगा b cos theta तो a plus b cos theta होगी यह वाली length यह पूरी full length यहां से आपक के b cos theta और यह वाली length है vector a दन उसी तरीके से ये r मिल गया और ये कितनी लेंथ आई है हमारी b sin theta बस खतम पाइथागोरस थिरम अपलाए कर दीजिए right angle triangle है यहां से पाइथागोरस थिरम साम क्या लिख सकते है r square equals to ये quantity का square a plus b cos theta का whole square plus इसका भी square b sin theta का whole square क्या आजाएगा ये यहां देखिए r square equals to a square plus b square cos square theta plus twice a b cos theta right then इसका expansion b square sin square theta इतना आजाएगा then यहां से देखिए ये quantity और ये quantity को देखिए ये b square cos theta then b square sin theta b square दोनों में common है निकल जाएगा then a square जैसा का वैसा लिखेंगे b square दोनों में से common निकल जाएगा तो यहां बचेगा cos square theta plus sin square theta यहां bracket में बचेगा then यहां बचेगा आपका twice a b cos theta right then यह पूरी जो quantity होती है trigonometry में sin square theta plus cos square theta is one then यह हो जाएगा a square plus b square into one is b square plus twice a b cos theta यह हो गया r square तो r के लिए क्या formula बनेंगा यह बनेंगा a square plus b square plus twice a b cos theta then alpha भी देख लेते हैं यहां पर क्या होगा यह angle क्या रहेगा यह वाला angle क्या होगा alpha होगा alpha कैसे find होगा यह मेरा resultant find कर लिया है मैंने उसका position यह angle find नहीं किया है तो 10 alpha देख लेते हैं यह alpha है तो 10 alpha देखते हैं कैसे निकालेंगे 10 का meaning क्या होता है opposite upon adjacent opposite क्या है 10 alpha opposite upon adjacent 10 alpha b sin theta upon a plus b cos theta adjacent में क्या है a plus b cos theta तो 10 alpha equals to opposite याने b sin theta upon a plus b cos theta यह हो गया आपका angle निकालेंगे लिए इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं लेकिन एक चीज़ है यह जो angle है with respect to horizontal है angle with respect to vertical है कि यह alpha नहीं न यह जो angle है alpha यह with respect to horizontal है या with respect to a vector है जो कि a vector क्या है horizontal है तो यहाँ पर क्या होगा यह जो formula है एक चीज़ यहाँ पर important रहेगी इसको हम ऐसे लिख सकते 10 inverse b sin theta upon a plus b cos theta लेकिन कब with respect to horizontal यह कब है with respect to horizontal है अब अगर with respect to vertical हम देखें इसको यह formula को alpha निकालने के लिए with respect to vertical अगर हमें alpha निकालना है यह vertical line है और यहाँ से alpha निकालना है तो वैसी resultant का angle निकालना है तो ज़्यादा कुछ भी change यह होगा जहाँ पर a है वहाँ b हो जाएगा जहाँ b है वहाँ a हो जाएगा अभी हमने with respect to horizontal मतलब with respect to a निकाले है with respect to b निकालना है अगर हमें यहाँ से अगर निकालना है with respect to b यह vertical भी बोल सकते है sometime वैसे निकालना है तो सिर्फ और सिर्फ चेंज क्या होगा a की जगा भी b की जगा है क्या हो जाएगा formula 10 inverse of a sin theta upon b plus a cos theta बस यह हो जाएगा क्या लिख देता हूँ मैं हाँ पर फिर भी with respect to with respect to b निकालना है ठीक है यह with respect to a हो गया पहले जो लिखा है with respect to b निकालना है तो alpha equals to 10 inverse of a sin theta upon b plus a cos theta right draw कर लिजिए यह formula बहुत important है इसको अच्छे से learn कीजिए यह formula हो गया 10 inverse formula हो गया resultant का formula हो गया angle का formula हो गया अभी हमने देख लिया formula for resultant क्या होता है formula for resultant under root of a square plus b square plus twice a b cos theta right अब देखते हैं इसमें कुछ अलग-अलग cases अगर मेरा theta angle जो है theta zero degree रहा तो क्या होगा zero degree रहा तो क्या होगा r equals to under root of a square plus b square plus twice a b cos 0 क्या होता है cos 0 equals to 1 होता है cos 180 equals to minus 1 होता है and cos 90 equal to 0 होता है याद रख लिएगा अपने फ़क्त पढ़ चुका है कहां पढ़ा है technometry में then यहाँ पर देखेंगे आप के cos 0 is 1 तो यहाँ पर मैं 1 लिख दूँगा right तो क्या आ जाता है आपका a square plus b square plus twice a b इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ यह काई का expansion है a plus b whole square का expansion है then यह root में है पूरी quantity तो क्या होगा r equals to a plus b आ जाएगा root अड़े आएगा तो यह होगा r equals to a plus b कब जब हमारा angle आता है 0 degree यह इसकी maximum value होगी right यह क्या होगा maximum value of r रहेगी क्योंकि दोनों vector का directly addition हो जा रहा है then हम अगला part देखते है कि अगर consider करते के हमारा यह कब हुआ जब 0 degree था then अगर theta equals to 180 degree आ गया तो अब वापस से इस formula में देखते है क्या आएगा r equals to under root of a square plus b square plus twice a b cos 180 cos 180 is minus 1 then r equals to under root of a square plus b square minus twice a b हो जाएगा then इसको मैं इसे लिख सकता हूँ a minus b का whole square लिख सकता हूँ इसी का expansion है यह जो a square plus b square minus twice a b then root हड जाएगा तो मैं क्या लिख सकता हूँ r equals to a minus b यह आगे है मुझे r का value कब a minus b कब होगा जब theta 180 degree होगा अच्छा a minus b क्यों मैंने आपको बताया था कि vector में addition ही होता है subtraction नहीं होता है सिर्फ यह minus क्या दर्शाता है इसमें उसका direction direction पलड जाता है तो यहाँ पर हमेशे याद रखेगा या तो r equals to a minus b होगा या तो r equals to b minus a होगा दोनों में से कुई भी हो सकता है तो b minus a अगर b बड़ा है तो b पहले आएगा अगर a बड़ा है तो a पहले आएगा तो यह हमने देख लिए दोनों केसे अब देखते है थीटा equals to अगर 90 डिग्री रहता है यह ड्रो कर लिए अपने मैं मिटा दे रहा हूँ थीटा equals to 90 डिग्री तो r equals to क्या होगा आँ लिख रहा हूँ थीटा equals to 90 डिग्री तो r equals to होगा a square plus b square plus twice a b cos 90 यह पूरी term क्या होगी यह 0 होता है cos 90 तो पूरी term क्या हो जाएगी 0 तो r equals to under root of a square plus b square होगा under root of a square plus b square यह कम होगी तिसनी condition जब theta equals to 90 डिग्री रहेगा यहां पर देखिए यह जो value आया है a-b यह होगा इसका minimum value minimum value कितना आ सकता है उसका a-b आ सकता है maximum value क्या आ सकता है a plus b maximum value कब आएगा जब angle 0 degree रहेगा theta equals to 0 degree रहेगा minimum value कब आएगा जब angle theta equals to 180 degree रहेगा यह आपको याद रखना है then यहां पर अगर मैं alpha निकालना चाहू 10 inverse of यहां अगर मैं alpha निकालता हूँ तो यह होता है b sin theta upon a plus b cos theta यह होता है alpha resultant का angle का formula इसके लिए कब जब theta 90 है तो alpha equals to 10 inverse of b b जैसा कब वैसर हैगा sin theta sin theta मतलब sin 90 sin 90 is 1 sin 90 equals to 1 होता है तो क्या हो जाएगा b into 1 हो जाएगा upon a plus b cos 90 cos 90 क्या होता है 0 होता है अभी लिखाया मैंने आपको बताया है तो cos 90 0 तो यह पूरी term क्या हो जाएगी 0 हो जाएगी तो alpha कैन इकल गया 10 inverse of b upon a यह कब होनेगा alpha जब simple b upon a कब जब हमारा angle theta जो है 90 degree पे रहेगा तो जो alpha रहेगा उसका formula रहेगा simple 10 inverse of a upon sorry b upon a तो यहाँ आपको ध्यान रखना है कि जब भी 90 degree आता है दो vector के बीच का अगर angle 90 degree है तो उसके angle के लिए मतलब resultant के angle के लिए formula simple 10 inverse of b upon a रहता है draw कर लेजिए मिटा देता हूँ